आज हम देखने वाले हैं कि किस तरीके से मैंने एक कंपनी के एलएमएस में लॉगिन किया और एक आईडोर को डिस्कवर किया। अभी यहाँ पर मेरे पास एक सब डोमेन था जिसने मुझे एक लॉगिन पॉइंट पर रीडायरेक्ट कर दिया। अब यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि पावर्ड बाय एंथ्रल डॉट ए आई, मतलब इसको यूज़ कर रहा है ये वाला, ये वाली जो कंपनी है एंथ्रल डॉट ए आई को यूज़ कर रही है। इसके बारे में मैंने थोड़ा सर्च किया तो मुझे ये पता लगा कि एंथ्रल डॉट ए आई अपने कुछ प्रोडक्ट्स प्रोवाइड कराता है और उसमें से एक प्रोडक्ट है L M S. L M S का मतलब है लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम, जो कि कंपनीज़ अपने एम्प्लॉयज़ को ट्रेनिंग देने के लिए, कोर्सेज देने के लिए सेटअप कर सकती हैं। अब हमें पता है कि ये वाला जो सब डोमेन है वो एल एम एस को होस्ट कर रहा है, मतलब इसमें लॉगिन जब कोई भी एम्प्लॉय करेगा तो उसको अपना कोर्सेज वगैरह, डैशबोर्ड वगैरह सब कुछ दिखेगा। लेकिन अभी हम इसके एम्प्लॉय नहीं हैं और यहाँ पर मैंने जब डायरेक्टिव ब्रूट फोर्सिंग करी तो ये एक एंड पॉइंट मिला और ये सब में कॉमन है ताकि जो एम्प्लॉयज़ हैं वो रजिस्टर कर सकें अपनी एट द रेट कंपनी वाली ईमेल से। तो यहाँ पे अगर मैं जीमेल से साइन अप करना चाहूँ या फिर टेम्प मेल से तो वो साइन अप नहीं होगा, मुझे इनका एम्प्लॉय होना पड़ेगा ताकि मेरे पास जो ईमेल हो वो कंपनी की हो, जैसे user at the rate company dot com. अभी यहाँ पे देखो मैंने यहाँ पे नॉर्मल ईमेल डाली और यहाँ पे लिखा आया कि हमने आपको पासवर्ड आपकी ईमेल पे सेंड कर दिया है, पर वो मेरे पास नहीं आया क्योंकि जैसा कि मैं बता चुका हूँ मैं इनकी कंपनी का एम्प्लॉय नहीं हूँ और ओनर जब तक उसको सेट नहीं करेगा, मतलब मुझे अलाउ नहीं करेगा पब्लिक यूज़र को, तब तक मुझे इसका एक्सेस नहीं मिलेगा। अब जब मैंने इसकी बैकएंड में रिक्वेस्ट देखी बर्प में, तो यहाँ पे मुझे देखने को मिला कि जो मैंने अपना अकाउंट क्रिएट किया है उसमें ये अकाउंट है और ये रिस्पांस कोड मिला है, मतलब अकाउंट तो क्रिएट हो गया लेकिन एक्टिवेट नहीं हुआ है क्योंकि एडमिन मुझे अलाउ नहीं करेगा क्योंकि मैं एक पब्लिक यूज़र हूँ, एम्प्लॉय नहीं हूँ। अब जब मैंने इसको थोड़ा स्क्रॉल किया तो मुझे यहाँ पे दिखा कि पासवर्ड नल सेट है, तो मेरे दिमाग में ये आया क्यों ना मैं मास असाइनमेंट को ट्राई करूँ और पासवर्ड खुद अपना सेट कर लूँ, मैं एडमिन का इंतज़ार ही नहीं करूँगा कि वो मुझे पासवर्ड भेजे। अब मैंने क्या किया, इस वाले पासवर्ड की पूरी फील्ड को यहाँ पे रख दिया और एक नया अकाउंट रजिस्टर किया। ये देखो एक पासवर्ड सेट कर दिया और यहाँ पे उस पासवर्ड की वैल्यू होगी रिफ्लेक्ट। अब मैं देखता हूँ कि मैं लॉगिन कर पाता हूँ या नहीं। तो यहाँ पे लॉगिन पेज था, मैंने जैसे अपनी डिटेल डाली और जैसे ही मैंने लॉगिन किया तो मुझे एक अलग पेज दिखा, चेंज पासवर्ड। यहाँ पे मैंने पासवर्ड को चेंज कर दिया और मैं सीधे इनके डैशबोर्ड के अंदर था। यहाँ पे बाकी सारे एम्प्लॉयज़ हैं, उनकी रैंकिंग है, जिन जिन ने मतलब कोर्स पूरे करें उनको कुछ पॉइंट्स मिले होंगे, तो उस हिसाब से ये हैं। और ये एक रिक्वेस्ट जा रही थी रैंकिंग वाली, ये दे, ये देख सकते हो, पोस्ट रिक्वेस्ट थी।
और यहाँ पे यूज़र आईडी वगैरह सबकी लीक हो रही थी। मैंने एक ई यूज़र आईडी को किया कॉपी और एक दूसरा एंड पॉइंट पॉइंट था डिटेल्स को देखने के लिए, ये रहा get user details by ID. यहाँ पे मैंने उस आईडी नंबर को डाला और मुझे उस व्यक्ति की सारी डिटेल दिख गई, email ID, phone number, user name और ये सब चीज़ें। तो यही था एक तरीका किस तरीके से मैंने इनके एलएमएस में लॉगिन किया मास असाइनमेंट की मदद से और किस तरीके से मुझे एक आईडोर मिला। उम्मीद है आपको पसंद आया हो।